लंबी बीमारी के बाद आखिरकार गोवा के मुख्यमंत्री Manohar parrikar का निधन हो गया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ट्वीट कर यह जानकारी दी। पिछले दो दिनों से उनके स्वास्थ्य की हालत बहुत खराब हो गई थी। Manohar parrikar के निधन पर भाजपा अध्यक्ष अमित शाह, गायिका लता मंगेशकर, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, निर्मला सीतारमण, मुख्तार अब्बास नकवी, मनोज सिन्हा, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव, शरद यादव के साथ साथ तमाम बड़े नेताओं ने श्रद्धांजलि अर्पित की है। आपको बता दें कि Manohar parrikar के निधन से गहरा शोक व्यक्त किया जा रहा है। Manohar parrikar लंबी बीमारी से परेशान चल रहे थे, उनकी तबीयत लगातार खराब रह रही थी, जिसके बाद आखिरकार रविवार 17 मार्च को उन्होंने आखिरी सांस ली। एक साल से पैनक्रियाटिक कैंसर से वो जूझ रहे थे। तिरसठ वर्षीय Manohar parrikar सबसे पहले 14 फरवरी 2018 को बीमार पड़े थे। इसके बाद उन्हें गोवा मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया था। अगले दिन उन्हें मुंबई के लीलावती अस्पताल ले जाया गया। कुछ दिनों तक उनका अमेरिका में भी इलाज चला था। पिछले साल 15 सितंबर को उन्हें नई दिल्ली स्थित एम्स में भर्ती कराया गया। इलाज के बाद parrikar 14 अक्टूबर को गोवा लौट गए थे। उन्होंने 29 जनवरी को गोवा के बजट सत्र में भाग लेने के साथ ही अगले दिन राज्य का बजट भी पेश किया। सत्र के अंतिम दिन 31 जनवरी को उन्हें दिल्ली के एम्स में ले जाया गया था। वहां 5 फरवरी को वो फिर से गोवा लौट गए थे, लेकिन आखिरकार Manohar parrikar अब नहीं रहे, उनका निधन हो गया है। लंबी बीमारी से वो परेशान चल रहे थे, पैनक्रियाटिक कैंसर से जूझ रहे थे वो, जिसके बाद उनका निधन हो गया। तो अब गोवा के मुख्यमंत्री Manohar parrikar नहीं रहे हैं, उनका निधन हो गया। उसके बाद से शोक की लहर देखने को मिल रही है। तमाम राजनीतिक दल और नेता श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। TheGaramPost की रिपोर्ट।